सभी को नमस्कार। मैं मनोज मिश्रा आपके अपने YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। 27 दिसंबर को वीडियो परीक्षा का आयोजन हुआ था। इसमें द्वितीय पारी में हिंदी विषय से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए उनके सही उत्तर हम इस वीडियो में जानेंगे कि इनका सही उत्तर क्या होगा। पहला प्रश्न हिंदी से संबंधित आया है, किस विकल्प में तत्सम शब्द प्रयुक्त हुए हैं? कौन सा विकल्प है इसमें तत्सम शब्द आए हैं? इसमें तीन नंबर विकल्प सही उत्तर होगा। वत्स और उलूक दोनों ही तत्सम शब्द हैं। वत्स तत्सम है जिसका तद्भव होता है बछड़ा या बच्चा। उलूक तत्सम है जिसका तद्भव होता है उल्लू। ये दोनों तत्सम शब्द हैं तो तीन नंबर सही उत्तर होगा। दूसरा प्रश्न है, संधि की दृष्टि से असुमेलित विकल्प का चयन कीजिए। संधि की दृष्टि से असुमेलित विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर तीन नंबर विकल्प को हम सही उत्तर मानेंगे। वधु धन इच्छा से वधविच्छा बनाया गया है। यहाँ पर वधु शब्द वर्तनी की दृष्टि से गलत लिखा हुआ है। वधु में उ दीर्घ आता है, इस तरीके से दीर्घ उ वधु लिखा होता तब ये सही उत्तर माना जाता। तो वधु धन इच्छा तीन नंबर असंगत हो गया है, गलत लिखा हुआ है। बाकी गति प्लस अवरोध से गत्यवरोध यण संधि, भ्रातृ प्लस उपकार से भ्रातृपकार यण संधि, मधु धन अरि से मधुवरी यण संधि सही है। वधु में दीर्घ उ होता तो सही होता। तीसरा प्रश्न आ रहा है, निम्न में से किस विकल्प के सभी शब्द मूलतः द्विगु समास के उदाहरण हैं? इसमें भी तीन नंबर विकल्प ही सही उत्तर होगा। सात सप्ताह है, सप्त अहनु का समाहार, सात दिनों का समूह है सप्ताह कहलाता है। और सत अब्दों का समाहार, सत यानी सौ, अब्द यानी वर्ष, तो सत अब्दों का समाहार शताब्दी कहलाता है। दोनों में द्विगु समास होगा। बाकी औरों में देखें तो त्रिलोचन भगवान शिव के अर्थ में रूढ़ हो जाता है तो बहुव्रीहि समास है। दशानन जो है वो दशा चौबीस में भी, यहाँ भी देखें दस त्रिलोचन में बहुव्रीहि समास होगा और चौबीस में द्वंद्व समास होगा। दशानन रावण के अर्थ में है तो ये बहुव्रीहि समास है और यथेच्छा अव्ययीभाव समास में जाएगा।
चतुर्भुज विष्णु के अर्थ में जाता है तो बहुव्रीहि समास है और प्रत्यक्ष में अव्ययीभाव है। तीन नंबर में दोनों ही द्विगु समास के उदाहरण हैं। चौरानवे नंबर है, असंगत विकल्प का चयन कीजिए। इसमें भी तीसरा विकल्प ही सही है, जिसने ऋण चुका दिया हो वह उत्मरण नहीं कहलाता। जिसने ऋण चुका दिया है उसे उऋण कहा जाता है। उत्मरण तो है ऋण देने वाला, जो ऋण दाता है वो उत्मरण कहलाता है, और जिसने ऋण चुका दिया है वो उऋण कहलाता है। तीन नंबर असंगत है। बाकी निंदा के बहाने प्रशंसा करना व्याज स्तुति से लिखा हुआ है। पर्वत का निचला मैदानी भाग उपत्यका कहलाता है, सही लिखा हुआ है। और प्रशंसा के बहाने निंदा करना व्याज निंदा, ये भी सही लिखा हुआ है। पांचवा प्रश्न आ रहा है, निम्न में से किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध हैं? इसमें भी, इसमें चार नंबर विकल्प सही उत्तर होगा। चंद्रमौली शिव के अर्थ में शुद्ध लिखा हुआ है, समाविष्ट भी शुद्ध लिखा हुआ है और मुनिजन शब्द भी शुद्ध लिखा हुआ है। चार नंबर वाले तीनों शब्द शुद्ध लिखे हुए हैं। बाकी देखें तो एक नंबर में आध्यात्म शब्द गलत है, शुद्ध शब्द अध्यात्म होता है। साधुवाद में उ छोटा ह्रस्व आता है और मुहूर्त में लिखते हैं तो हु दीर्घ आता है। इस तरीके से मुहूर्त होता तो सही होता। शशि भूषण में सी छोटा ह्रस्व हो लिखते तब ये सही माना जाता। पांचवा प्रश्न इसमें आ रहा है, किस विकल्प में विलोम युग्म है? विलोम युग्म क्या होगा? तो इसमें दो नंबर विकल्प सही है। किसी की कोई रचना मूल रूप से अपने आप स्वतः लिखी हुई है तो मौलिक कहलाती है, और पहले किसी अन्य ने लिख दिया और फिर कवि ने उसका दूसरी भाषा में अनुवाद किया तो वो अनुदित रचना कहलाती है। तो मौलिक और अनुदित विलोम युग्म माने जा सकते हैं। बाकी मूर्त का विलोम अमूर्त होगा, पूर्व रात्र का विलोम अपर रात्र होगा, तो मसृण का विलोम रुक्ष होगा। इस तरीके से ये विलोम माने जाएंगे। दो नंबर में सही लिखा हुआ है। फिर आगे, किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं? इसमें चार नंबर विकल्प सही उत्तर है। धनंजय, पार्थ, कौन्तेय, गुड़ाकेश, ये चारों के चारों शब्द अर्जुन के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं, तो चारों अर्जुन के पर्यायवाची होने के कारण चार नंबर सही होगा।
अट्ठानवे नंबर का क्वेश्चन है, एक सूची एक में मुहावरे लिखे हुए हैं और सूची दो में उनके अर्थ लिखे हुए हैं, इनको सुमेलित करना है कि कौन सा सुमेलित होगा। तो यहाँ पर हम चार नंबर विकल्प को सही उत्तर मानेंगे। देखिए, सिर पर भूत सवार होना, इसका मतलब है धुन लग जाना, एक में गै सही हो जाएगा। फिर दाल भात में मूसल चंद, इसी इसका अर्थ होता है बिना मतलब दखल देना, तो दो में कै हो जाएगा। गुलर का फूल होना, बहुत कम दिखाई देना या कभी भी दिखाई न देना। और ताड़ का वृक्ष का मतलब होता है किसी <clears throat> इसमें देखें तो सही उत्तर किस रूप में आ जाएंगे। सिर पर भूत सवार होने का अर्थ हो जाता है <clears throat> धुन लग जाना, एक के साथ गए बैठेगा। दाल भात में मूसल चंद का मतलब है बिना मतलब दखल देना, इसमें दो में कैसे हो जाएगा। गुलर का फूल होना, कम दिखाई देना, ये घ से हो जाएगा। और ताड़ का वृक्ष का मतलब है किसी काम में न आना। तो इस तरीके से दो एक के साथ गए, दो के साथ क, तीन के साथ घ और चार के साथ ख वाला विकल्प बैठेगा, तो चार नंबर सही उत्तर होगा। फिर अगला प्रश्न आ रहा है, उपसर्ग से निर्मित शब्दों के संदर्भ में कौन सा विकल्प संगत है, सही कौन सा है। इसमें चार नंबर सही उत्तर है, स्वल्प में सुधन अल्प सही है। सौहार्द शब्द कैसे बनता है, तो सुहृद शब्द, सुहृद शब्द मान सकते हैं और उसमें अपन ए प्रत्यय जोड़ते हैं तो सौहार्द बन जाएगा। ऊ का औ और हरि का आर होकर के सौहार्द शब्द बनेगा। तो पहले सुहृद है, ये सु उपसर्ग इसमें जुड़ा हुआ है। और सुसुप्त में देखें तो सुसुप्त में सु उपसर्ग है और सुप्त शब्द है, तो सु प्लस सुप्त से सुसुप्त बना है। इस तरीके से चार नंबर में सु उपसर्ग सभी में आ रहा है। सुधन अल्प से स्वल्प, सुहार्द धन सुहृद धन ऐसे सौहार्द और सुधन सुप्त से सुसुप्त, तीनों में मुख्य रूप से सु उपसर्ग जुड़ा हुआ है। बाकी औरों में देखें तो निष्णात में नी उपसर्ग है, नी धन स्नात। निष्पक्ष में जो है निस उपसर्ग माना जाएगा, नी नहीं होगा। निष्ठा में नी है, नी धन स्था, लेकिन इसमें निष्पक्ष में निस हो गया। आक्षेप में आ है, आसक्ति में भी आ है, लेकिन आंगिक में आ नहीं है। ये अंग प्लस इक के योग से बना है, अंग शब्द और इक प्रत्यय। प्रगति में प्र है, प्रतिवाद में प्रति उपसर्ग हो गया, प्र नहीं है। प्रगति और प्रभाव में प्र होगा, लेकिन प्रतिवाद में प्रति उपसर्ग माना जाएगा। तो इनमें तीनों में ही देखें निष्पक्ष, आंगिक, प्रतिवाद भिन्न हो गए, चार नंबर सही बैठ जाएगा।
फिर है अंधकारी और अंधकारी का सही अर्थ कौन सा है? देखिए पहले में अंधक धन अरि, अंधक नामक राक्षस का है जो शत्रु, वो महादेव शिव को कहा जाता है। और अंधकारी एक राग विशेष है, तो ह्रस्व ई है तो महादेव के अर्थ में जाएगा और दीर्घ ई है तो राग विशेष के अर्थ में जाएगा, इसलिए दो नंबर यहाँ सही उत्तर मान लेंगे। तो ये वीडियो परीक्षा में आए हुए जो प्रश्न थे उन प्रश्नों के सही उत्तर अपने सामने हैं, इनके अनुसार हमें सही उत्तर मानने हैं। यदि आपने ऐसे उत्तर किए हैं तो आपके उत्तर सही हैं, इनके अलावा किए हैं तो आप गलत मान सकते हैं। सभी को धन्यवाद।